Physics के 450 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज जो कि स्टार्ट करी थी navy double S S R M R और एयरफोर्स के आने वाले एग्जाम के लिए। पार्ट वन में हमने थर्टी क्वेश्चन डिस्कस किए थे, ये है पार्ट टू, इसमें भी थर्टी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और आगे के जितने भी पार्ट्स हैं सभी की वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर चैनल पे जाना, वहाँ पे प्ले लिस्ट सेक्शन है, एक प्ले लिस्ट होगी Physics 450 क्वेश्चन, तो उस प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। और अपनी तैयारी जानने के लिए यार आप मॉक टेस्ट लगाओ, और मॉक टेस्ट लगाने के लिए एक बार ये देख लो, Airforce एक्स वाई और airforce X Y, navy double A S S R, N D A and army. साथ ही पहली बार Navy एम आर के लिए भी हमने ऑनलाइन टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी है। परीक्षा app पर ये सारी टेस्ट सीरीज आज जाके आप परचेज़ कर सकते हो। परचेज़ करते वक्त कोड का ऑप्शन आएगा, तो ये कोड आप डाल देना, जो भी उसका प्राइस है उसमें आपको 40% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो Navy एम आर का जो पहला मॉक टेस्ट है 2 जुलाई दोपहर 12 बजे लाइव होने वाला है। तो आप में से जिन जिन लोगों ने नहीं परचेज़ किया परचेज़ कर लो, दोपहर 12 बजे 2 जुलाई को लाइव मॉक टेस्ट देने के लिए पहुंच जाना। तो परीक्षा app की लिंक और कोड दोनों आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो ये वाले मॉक टेस्ट लगाओ। और इस बार तो हमने स्पेशली Navy एमआर के लिए भी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी है, जिसका जो पहला टेस्ट है वो 2 जुलाई को लॉन्च हो रहा है दोपहर 12 बजे लाइव आएगा। तो I hope आप में से जितने भी लोगों ने परचेज़ किया है लाइव जाएंगे दोपहर 12 बजे, जिन्होंने नहीं परचेज़ किया जल्दी से परचेज़ कर लो। 2 जुलाई दोपहर 12 बजे को पहला मॉक टेस्ट Navy एमआर के लिए लाइव होने वाला है। पहला क्वेश्चन आज की इस वीडियो का आप क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यदि साबुन के दो भिन्न भिन्न व्यास किए, देखो ये कोई भी आ, सिर्फ और सिर्फ आंसर मैं बताऊंगा, कोई भी एक्सप्लेनेशन की वीडियोस नहीं है, ठीक है, क्योंकि एक्सप्लेनेशन में टाइम लगता है और आप, आप वो टाइम देते नहीं हो, तो मैंने छोड़ ही दिया अब एक्सप्लेनेशन करना। यदि साबुन के दो भिन्न भिन्न व्यास के बुलबुलों के एक नली द्वारा एक दूसरे के संपर्क में लाया जाए तो क्या घटित होगा। ध्यान से पढ़िए, साबुन के दो बुलबुले हैं, भिन्न भिन्न उनका व्यास है, दोनों का व्यास जो है वो भिन्न भिन्न है, तो उनको एक नली के द्वारा एक दूसरे के संपर्क में लाया जाता है। तो सीधा मैं आपको डायरेक्ट आंसर बताता हूँ, जो छोटा बुलबुला होगा वो और छोटा हो जाएगा, जो बड़ा बुलबुला होगा वो और बड़ा हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, question number thirty two. Question number thirty two है, अवतल लेंस हमेशा किस प्रकार का प्रतिबिंब बनाते हैं। हाँ, बार बार ये क्वेश्चन रिपीट होता रहता है, Navy एमआर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अवतल लेंस हमेशा किस प्रकार का प्रतिबिंब बनाते हैं, इसका जो करेक्ट जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आभासी प्रतिबिंब बनाते हैं। तो आप इसको डायरेक्ट याद कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी, थर्टी थ्री, निम्नलिखित में से किसमें उच्चतम ऊर्जा होती है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए जो कि प्रकाश है, नीला, हरा, लाल और पीला प्रकाश। इसमें से जो सर्वोच्चतम या फिर उच्चतम ऊर्जा होती है वो नीले प्रकाश में होती है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 34, निम्नलिखित प्रकार के कांच में से कौन सा एक परावैगनी किरणों का विच्छेदन करता है। तो इनमें से कौन सा कांच है, तो उस कांच का आपको नाम याद रखना है, क्रक्स कांच। क्रक्स कांच जो है वो आपका एक पराबैंगनी किरणों का विच्छेदन कर सकता है, ठीक है। बाकी ये तीनों कांच जो आपके सामने दिख रहे हैं वो पराबैंगनी किरणों का विच्छेदन नहीं कर सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, question number thirty five. Question number thirty five, दूरबीन क्या है। Navy एमआर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यही सोचना कि पूछा नहीं जा सकता, पूछ लिया जाता है दूरबीन क्या है। तो दूरबीन के द्वारा क्या होता है, दूर की वस्तु को देखी जाती है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है, है ना, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है, दूरी की, बार बार पढ़े होगे। Question number thirty seven, question number thirty seven है, एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या होती है। लेंस की शक्ति की इकाई पूछी जाती, पूछी जा रही है जो कि होती है डायोप्टर, है ना, डायोप्टर, डी से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, न्यूटन के पहले नियम को भी कहते हैं, न्यूटन के जो पहला नियम है उसको और किस नाम से भी जाना जाता है, तो इसका करेक्ट जवाब है ऑप्शन नंबर बी जड़त्व नियम। ठीक है, न्यूटन के पहले नियम को जड़त्व के नियम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर नंबर थर्टी नाइन है, बादल किस कारण से वायुमंडल में तैरते हैं। तो चार ऑप्शन है आपके पास, आप बादल होते हैं वायुमंडल में तैरते रहते हैं, उसका जो रीजन होता है वो होता है घनत्व, घनत्व के कारण, और वो घनत्व कैसा, निम्न घनत्व या फिर उच्च घनत्व, इसका जो करेक्ट जवाब है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी निम्न घनत्व के कारण। ना ही दाब, ना ही सांद्रता, ना ही तापमान, निम्न घनत्व के कारण जो होते बादल होते हैं आपके वायुमंडल में तैरते रहते हैं। चलिए फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, डायनामो क्या करता है, डायनामो परिवर्तित करता है, क्या परिवर्तित करता है डायनामो, बार बार क्वेश्चन रिपीट होता रहता है, बार बार आपने पढ़ा होगा। तो यांत्रिक ऊर्जा को, है ना, डायनामो क्या होता है, एक यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं question number forty one. Question number forty one है, जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो जो पृष्ठ तनाव होता है वो क्या होता है। शुद्ध जल में आप डिटर्जेंट डाल दोगे तो जो उसका पृष्ठ तनाव है वो घट जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, तेल का एक बैरल लगभग किसके बराबर होता है। तेल का, तेल का जो एक बैरल होता है लगभग एक सौ उनसठ मीटर के बराबर होता है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं question number forty three. Question number forty three है, लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज किसने की थी। तो लॉ ऑफ फ्लोटिंग सिद्धांत की खोज करी थी आपके आर्किमिडीज ने, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है। गुरुत्वाकर्षण नियमों के जो आविष्कारक हैं गाइज वो न्यूटन है, सभी को पता होगा, लेकिन क्वेश्चन Navy एमआर में ये पूछा जाता है गुरुत्वाकर्षण नियमों के आविष्कारक कौन है, न्यूटन है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं question number forty five. Question number forty five है, दाब के मापन के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। दाब का, दाब के मापन के लिए एनरॉयड बैरोमीटर, है ना, आपने पढ़ा होगा बैरोमीटर से दाब मापे, मापा जाता है, तो दाब के मापन के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, एंड्रॉयड बैरोमीटर। चलिए एक क्वेश्चन सेम टू सेम है, वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, हाइड्रो, बैरो, मैनो या फिर हाइग्रोमीटर। तो इसका भी करेक्ट जवाब क्या हो जाएगा, बैरोमीटर हो जाएगा, है ना, वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए बैरोमीटर का यूज होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है, आइंस्टीन को किस चीज़ के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो आइंस्टीन को प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए, प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है, याद रखना। Question number forty eight, question number forty eight है, निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग किया जाता है। जो निम्न तापी इंजन होते हैं उनका जो यूज़ होता है वो आपका रॉकेट में किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लिया जाता है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, लेज़र आपकी एक युक्ति है जिसके द्वारा क्या उत्पन्न किया जाता है। लेज़र, लेज़र सुना होगा, लेज़र एक युक्ति है जिसके द्वारा क्या उत्पन्न किया जाता है, उद्दीप्त विकिरण उत्पन्न किए जाते हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट जवाब है। लेजर से क्या उत्पन्न किया जाता है? उद्दीप्त विकिरण। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, परमाणु बम के विस्फोट में भारी मात्रा में ऊर्जा किसके कारण निकलती है? ठीक है, परमाणु बम का अगर आप विस्फोट करोगे तो भारी मात्रा में ऊर्जा निकलती है, तो वो किसके कारण होता है ऐसा? तो इसका जो करेक्ट जवाब है वो हो जाएगा द्रव्य का ऊर्जा में परिवर्तन के कारण। ठीक है, द्रव्य होता है तो द्रव्य का ऊर्जा में परिवर्तन के कारण भारी मात्रा में ऊर्जा निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं होनी चाहिए। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं कैसी होनी चाहिए? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो करेक्ट जवाब हो जाएगा गाइज वो हो जाएगा एक दूसरे के समांतर। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं एक दूसरे के समांतर होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर 52 है, कौन सा उपकरण विद्युत प्रतिरोध को मापता है? विद्युत प्रतिरोध को कौन सा उपकरण मापता है? करेक्ट जवाब हो जाएगा ओम मीटर, है ना। ओम मीटर से आपका विद्युत प्रतिरोध मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर 53 है, ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होते हैं। ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होते हैं किस लिए? एसी को डीसी में, एसी को डीसी तो ट्रांसफार्मर बदलता नहीं है, डीसी को एसी में भी नहीं बदलता है। डीसी वोल्टेज को अपचयन करने में या फिर एसी वोल्टेज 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 को अपचयन करने में। तो देखो जो आपका ट्रांसफार्मर होता है तो वो एसी वोल्टेज को अपचयन करने में किया जाता है। ऑप्शन में कभी कभी लिखा रहता है कि एसी वोल्टेज को अपचयन या फिर उपचयन करने में, तो याद रखना है एसी वोल्टेज को अपचयन करने के लिए यूज़ किया जाता है ट्रांसफार्मर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 है, रंगों से क्वेश्चन जरूर पूछ लिया जाता है। एक तो दो प्राथमिक रंग लाल और नीले के मिश्रण से कौन सा सेकेंडरी रंग प्राप्त होता है? दो प्राथमिक रंग हैं, कौन कौन से? लाल और नीला। जब इनका आप मिश्रण करोगे तो जो एक द्वितीय रंग प्राप्त होगा उस रंग का जो नाम होगा वो होगा मैजेंटा। ऑप्शन नंबर सी याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 है, फोटोन। फोटोन जानते होंगे वो किसकी मूलभूत यूनिट है या फिर मात्रा है? तो जो आपका फोटोन फोटान है वो आपका प्रकाश का मूलभूत यूनिट या फिर उसे मात्रा कह सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 है, तंतु प्रकाशिक संचार में, तंतु प्रकाशिक संचार में संकेत किस रूप में प्रवाहित होता है? तो इसका जो करेक्ट जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा प्रकाश तरंग के रूप में। ठीक है, तंतु प्रकाशिक संचार में जो संकेत होते हैं वो प्रकाश तरंग के रूप में प्रवाहित होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57, ल्यूमेन एकक है। ल्यूमेन किसका एकक है या फिर इकाई है या फिर यूनिट है? तो ल्यूमेन आपका ज्योति फ्लक्स का यूनिट है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर 58, हाइपरमेट्रोपिया का अर्थ है। हाइपरमेट्रोपिया का आखिर अर्थ क्या है? तो करेक्ट जवाब इसका हो जाएगा दूरदृष्टि दोष। हाइपरमेट्रोपिया दूरदृष्टि दोष इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा। ठीक है, इसे दूरदृष्टि दोष बोलो या फिर हाइपरमेट्रोपिया बोलो, दोनों का मतलब सेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 है, पसीना शरीर को ठंडा करता है, है ना। पसीना, गर्मी है इस समय, पसीना शरीर को ठंडा करता है, क्यों? क्योंकि वाष्पीकरण के लिए ऊष्मा की आवश्यकता होती है। तो ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 60 है आपका और आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, निम्न द्रव्यों में से निम्न द्रव्यों में से ध्वनि सबसे तेज यात्रा करती है। तो सभी को पता है ध्वनि सबसे तेज किसमें यात्रा करती है, ठोसों में। तो चार ऑप्शन यहाँ पे क्या लिखे, स्टील, वायु, निर्वात या फिर जल। तो स्टील आपका ठोस है, तो निम्न द्रव्यों में से ध्वनि सबसे तेज यात्रा किसमें करेगी, स्टील में करेगी। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट जवाब होगा। तो ये थे आज की इस वीडियो के 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि फटाफट अंदाज में हमने सॉल्व करे और अभी तक इस सीरीज में 60 सॉल्व कर चुके हैं और बाकी 450 क्वेश्चन पूरे इस समय कंप्लीट हो चुके हैं। 2-3 दिन में सारे मैंने कंप्लीट कर लिए। अब आपको टाइम टू टाइम वीडियोज़ मिलेंगी, बस फ़र्क इतना ही है कि हो सकता है कि डेली एक वीडियो ना मिले, 2 दिन में एक वीडियो मिले, क्योंकि डिटेल वाइज भी हम पढ़ा रहे थे ना, 3 चैप्टर मैंने आपको डिटेल वाइज दिए थे, तो हो सकता है एक चैप्टर डिटेल वाइज मिले, फिर एमसीक्यूज डिटेल वाइज, फिर एमसीक्यूज, या फिर हो सकता है मैं डेली डालूँ, तो वो तो देखते हैं क्या होगा। बाकी छः बजे छः बजे आपको वीडियो एक साइंस की आपको जरूर मिलेगी, ठीक है। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके मुझे जरूर बताओ। और Navy एमआर के लिए फर्स्ट टाइम हमने online mock test series launch करी है, तो थोड़ा सपोर्ट दिखाओ, उनको परचेज करो। नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको परीक्षा की लिंक मिल जाएगी, जाओ और Navy एमआर के जो टेस्ट सीरीज है परचेज करो। 2 जुलाई मतलब कल से आपको आपका जो पहला मॉक टेस्ट है वो लाइव है और जो सेकेंड मॉक टेस्ट है वो आपको 9 जुलाई को मिलेगा, तो जाके परचेज़ कर लो, ठीक है। मिलते हैं इस वीडियो में, टेक केयर, बाय गाइज।